कपिल शर्मा का कॉमेडी अंदाज उनके फ्रेंस को खुब पसंद आता है और वह अक्सर अपने इसी अंदाज में नजर भी आते हैं लेकिन जब देशी पंजाबी कपिल शर्मा ने अपनी सास को सेलिबरिटी अंदाज में किस करने की कोशिश की तो उनके साथ बड़ी मुसीबत हो गई ये किस्सा खुद कपिल शर्मा ने अपने शोव पर आई प्रियंका चोप्रा के सामने शेर किया है जिसकी क्लाइमेक्स अगर आप सुनेंगे तो आपकी भी हसी निकल पड़ेगी दरसल हाल ही में प्रियंका चोपडा अपनी आने वाली फिल्म The Sky Is Pink के प्रमोशन के लिए कपिल शर्मा के शो की शूटिंग करने पहुची यहां प्रियंका के साथ उनकी मा मधु चोपडा भी दर्शकों में बैठी हुई थी ऐसे में उन्हें देख कपिल ने प्रियंका से पूछा अच्छा निक जो है वो आपकी मम्मी को वैसे ही मिलते हैं जैसे इंडिया में दामाद मिलते हैं पैर छूकर या हवा में एरकिस करते हैं वैसे वाला इस पर प्रेंका जवाब देती है, दोनों के बीच में वो बेचारा गले लगाता है मम्मी को इस पर कपिल शर्मा ने कहा, मैंने अपनी सांस के साथ ट्राई किया था एर किस वाला उनका जुमका मेरे मुह में आ गया, ये सुनते ही प्रेंका समेत वहां बैठे सभी धर्शक ठाहा के लगा कर हस पड़े कपिल शर्मा के शो के अगले एपिसोड में प्रेंका चोप्रा अपने को स्टार फरहान अक्तर के साथ नजर आने वाली है फरहान के आने से पहले प्रेंका स्टेज पर कपिल के साथ बाते करती हुई नजर आ रही है इस शो के नए प्रोमो में प्रेंका कपिल से कहती हुई नजर आ रही है कि वहाँ उनकी शादी में नहीं आए, इसका प्रेंका को बहुत बुरा लगा इस पर कपिल कहते हैं मैं तो घोडी पर आना चाहता था बता दें कि प्रेंका चोप्रा की शादी निक जॉन्स के साथ पिछले साल एक और दो दिसंबर को भारत में हुई थी वहीं कपिल शर्मा ने भी गिन्नी चत्रत से 12 दिसंबर को शादी की थी यह दोनों ही शादियां काफी हाई प्रोफाइल रही थी प्रेंका की बॉलिबुट में वापसी की बाग करें तो लंबे समय बाद प्रेंका अपनी फिल्म दे स्काई इस पिंक से हंदी फिल्म में नजर आने वाली है